अरे कितने का facial करवाया है, कहाँ जा रही हो, इतना फेस चमक रहा है आपका, तो क्या किया है आपने? क्या आप भी ऐसा सुनना चाहते हैं? तो चलिए करते हैं facial होम। कितना प्यारा ग्लो आया है, इतना ग्लो तो ना 2000 के facial से भी नहीं आता जितना ग्लो इससे आया है। तो आप भी करके देखिए कि आज मैंने क्या लगाया है फेस पे और कैसे facial किया है घर की चीज़ों से। जो आपके किचन में है उसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए, सब आपके किचन में अवेलेबल है, उनसे आप अच्छा facial कर सकते हैं। तो अगर आपको भी मेरे जैसा ही ग्लो चाहिए जैसा मेरे फेस पे आया है मात्र 10 से 15 मिनट में, तो आप भी इस facial को ट्राई कीजिए। और अगर अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है, तभी आप अप्लाई करना। और इसके कोई side effect नहीं है, तो एक बार प्लीज़ ट्राई करें।
पहले हम बना लेते हैं स्क्रब। इसके लिए एक चम्मच कॉफ़ी ली है मैंने, और कॉफ़ी बहुत ही अच्छा स्क्रब है हमारे फेस के लिए। एक चम्मच लिया है बूरा। इसी स्क्रब से हमारी ना सारी डेड स्किन निकल जाएगी। और ये मैंने एक चम्मच लिया है बादाम का तेल, एक चम्मच से थोड़ा कम ही लिया है। इससे अगर हमारे चेहरे पर ड्राइनेस है तो वो दूर होगी। और इसमें हम लेमन डाल देंगे थोड़ा सा। इसे मैं लेमन से ही घोलूँगी पूरा। और ये मैंने इसमें दो चम्मच लेमन डाल लिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो हमारा स्क्रब बन के तैयार है। और केवल इस स्क्रब से अगर आपको नींबू सूट नहीं करता ना तो आप गुलाब जल मिला सकते हैं इसमें, गुलाब जल। लेकिन आपको नींबू करना यूज नहीं आता तो गुलाब जल मिला लो। स्क्रब से ही आपके फेस पे बहुत अच्छा निखार आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको जब स्क्रब करना है उसके लिए आपको क्या करना है, एक सादे पानी में रुमाल को भिगो के अपने फेस को बिल्कुल क्लीन कर लेना है। क्योंकि हम घर में भी बहुत सारी धूल उड़ती रहती है जो हमें दिखाई नहीं देती, फेस पे बैठ जाती है। तो कभी भी कोई भी आप फेस पे कुछ भी लगाएं तो उससे पहले अपने फेस पे इस ये क्लीनिंग ज़रूर करें किसी भी चीज़ से, या तो कॉटन भिगो लें गुलाब जल से या किसी से भी। अब ये स्क्रब जो मैंने बनाया है ये अच्छा घुल के तैयार हो गया है। तो इससे आप हाथ की मदद से पूरे फेस पे अप्लाई कर दें। और ये बहुत ही मतलब लगाने में ना फीलिंग इतनी अच्छी आ रही थी, स्मूथ ही स्मूथ सा हो रहा था फेस लगाते ही। और ये आपके चेहरे पे जितनी भी डेड स्किन है या सनबर्न हो गया है सबको निकाल देगा, सब टैन वगैरह सब रिमूव हो जाएंगी। और आपको जैसे भी आप मसाज करना चाहते हैं अपने फे, फेस पे टेन मिनट मसाज कर लें अच्छे से। जो भी एरिया ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, मतलब नाक के नाक के दोनों तरफ और ये चिन के यहाँ पे, इस यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत होती है, ब्लैक ब्लैक हो जाता है। कई बार जो पिंपल्स होते हैं वो भी अधिकतर यहीं पे निकलते हैं। तो मैं अच्छे से मसाज कर लूँगी। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाथ सूखा चल रहा है तो आप थोड़ा सा गुलाब जल भी ले सकते हैं इसमें।
उसे एक बार यूज करने के बाद ही इतना फ़र्क लगता है फेस पे। अगर आप वीक में टू बार कर लेंगे, क्योंकि ये केमिकल वाला तो है नहीं कि भाई इससे कोई नुकसान है, तो वीक में आप टू बार भी इसको कर सकते हैं। और नहीं तो वीक में एक बार कर लिए, महीने में चार बार हो जाएगा, उससे भी बहुत इफेक्ट पड़ेगा। बाज़ार वाले भी तो हम कई कई सौ रुपये के करवा के आते हैं, कई बार जब हमें कहीं जाना होता है तब करा। अगर हम रेगुलर बेसिस पे इसको करेंगे तो फिर हमें पार्लर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। टेन मिनट के लिए हम इसको, देखो मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ, कितनी प्यारी सी स्किन हो रही है। वाह, कितना प्यारा लग रहा है फेस। और आपके एक या दो बार के यूज करने के बाद ही आपकी पड़ोसन ना आपसे पूछेगी आप क्या लगा रही हैं फेस पे, आपका कलर तो काफ़ी ब्राइट हो गया है। तो अगर आप ये सुनना चाहती हैं तो प्लीज़ इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें। आइए, कोई महंगी चीज़ नहीं है, सब आपके किचन में अवेलेबल है, तो आप भी ट्राई ज़रूर करें।
देख रहे हैं कितने गजब का निखार आया है केवल स्क्रब से। अभी पैक बाकी है, पैक लगाने के बाद देखते हैं कैसा आता है। तो मैंने फेस क्लीन कर लिया, अब पैक लगा लेते हैं।
पैक बनाने के लिए लिया है हमने एक चम्मच बेसन और एक ही चम्मच लिया है हमने इसमें गेहूं का आटा। जी हाँ, गेहूं का आटा। गेहूं का आटा आपके फेस पे बहुत अच्छा असर करता है। एक ही चम्मच इसमें लेंगे हम कॉफ़ी। अब इसमें हम डालेंगे नींबू, आधा नींबू मैंने इसमें निचोड़ दिया है। और इसमें हम डालेंगे दही। ये दही मैंने छन्नी में रख दिया था तो इसका पानी एक्स्ट्रा निकल गया, ये गाढ़ा सा दही है। आप भी इस तरह कर सकते हैं, नहीं तो अगर आपके घर में गाढ़ा दही है तो आप वो ले सकते हैं। मेरा थोड़ा पानी वाला सा था तो इसलिए मैंने छलनी में रख दिया था। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये गाढ़ा लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा सा एक चम्मच के आसपास गुलाब जल डाल दीजिए और इसको एक थिक पेस्ट आप बना लीजिए। तो आपका पैक तैयार है बनके। तो चलिए इसको अप्लाई कर लेते हैं। इस पैक को हम देखो आप देख रखते हैं, देख सकते हैं कि इसकी कंडीशन कैसी है। और इसे हाथ में लेके अच्छे से अपने फेस पे लगा लेंगे। और कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी, अच्छे से लगाना है ताकि अच्छी सी चमक आए आपके फेस पे। और आप इसे अच्छे से फैला लेंगे पूरे फेस पे इस तरह। और लगाने के बाद फिर हम इससे भी दस मिनट मसाज करेंगे अपने फेस पे। अभी तो मैं पहले पूरे फेस पे फैला लेती हूँ इसको अच्छे से। अब मैंने काफ़ी
और पैक को लगाने के बाद भी हम थोड़ी देर इससे मसाज करेंगे हल्के हाथों से, क्योंकि इसमें बेसन है, आटा है, कॉफ़ी है, तो उससे भी जो थोड़ी बहुत डेड स्किन रह गई होगी ना वो भी निकल जाएगी।
अब बहुत सॉफ्ट हाथों से आप इसकी मसाज कर सकते हैं। और अगर आपको टाइट लग रहा है, गुलाब जल भी मिला सकते हैं थोड़ा बहुत और, या दही और मिला सकते हैं आप, जैसा आपको सूट लगे ऐसा आप मिला सकते हैं। इसमें कोई भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जो आपकी स्किन को नुकसान देगा, क्योंकि बेसन है, आटा है, बिल्कुल नेचुरल चीज़ें हैं सब। और दही को थोड़ा गाढ़ा वाला लेना है, जैसे आपकी घर की जमी हुई जो दही होती है या बाजार की भी हो, तो थोड़ी देर उसको ना छन्नी में रख देना है, चाय छन्नी में। उसके बाद उसका पानी सारा नीचे ड्रेन हो जाएगा, तो वो थोड़ी थिक वाली दही बच जाती है, तो वो फेस पैक में अच्छी रहती है। ज़्यादा मुंह वो क्या बोलते हैं उसको, स्टेप फेशियल के तो मेरे को आते नहीं आते हैं, लेकिन जितने आते हैं जैसे मुझको आता है मैं ऐसे ही मसाज कर लूँगी अपनी नोज वगैरह पे, फोरहेड पे। और इसकी भी हमें कम से कम 10 मिनट मसाज करनी है। 10 मिनट मसाज करने के बाद फिर इसको 10 मिनट हमें ऐसे ही छोड़ना है जब तक ये पैक सूख जाएगा। इस पूरे प्रोसीजर में 20 से 25 मिनट लगेंगे, लेकिन आपकी स्किन इतनी बढ़िया हो जाएगी, बहुत अच्छी। और इसे चाहे तो आप अपने होठों पे भी रब कर सकते हैं। मेरे तो होठ वैसे भी बहुत काले हैं। इसे आप अपनी गर्दन पे भी अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं, गर्दन पे, हाथों पे, जहाँ भी आपको ठीक लगे, जहाँ भी आपको ऐसे लगे कि डेड स्किन हो रही है, सनबर्न हो रहा है, वहाँ आप इसे अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं।
अब मसाज कंप्लीट होने वाली है। अब जो भी पैक बाकी बचा होगा उसे भी मैं अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी एक मोटी सी लेयर में, और सूखने के लिए छोड़ दूँगी। अभी आप देखो, मैं काफ़ी देर हो गया है, देखो सारा मैंने जो जितना भी ये बचा हुआ था कटोरी में पैक सब पूछ के अपने फेस पे अप्लाई कर दिया है मोटी लेयर में, ठीक है। और अब इसे मैं 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। आपके पास जितना समय हो, अगर आपके पास 10 मिनट हैं, 5 मिनट हैं, तो उतनी देर के लिए आप छोड़ दें। अब देखो 10 मिनट हो गए हैं और देखो ये काफ़ी हार्ड सा हो गया है, तो हाथ पे थोड़ा सा गुलाब जल लेंगे इस तरह और दोनों हाथों में लगाते हुए
इसको रब कर लेंगे अच्छे से, आराम आराम से, सॉफ्ट हाथ से। ऐसा नहीं है कि भाई जहाँ ज़्यादा हार्ड हो रहा हो, क्योंकि बेसन आटा दोनों चीज़ है, अगर ज़्यादा हार्ड होगा तो वो फिर आपकी स्किन को रैशेस भी दे सकता है। तो इसलिए सॉफ्ट हाथ से, या ज़्यादा आप वो लगा सकते हैं इसमें, ज़्यादा वो लगा सकते हैं, क्या बोलते हैं इसको, गुलाब जल, या पानी का हाथ लगा लें या दूध का हाथ लगा लें, दही का लगा लें, आपको जो सूट लगे, जो आपके पास अवेलेबल हो, आप उसका इसमें हाथ लगा के इसको अच्छे से रब कर लें। और मैं आपको अभी इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ कि कैसा आता है, तभी इसको मैं मुँह धो के आऊँगी फिर, ठीक है।
देखो मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ इसके, और फिर मैं इसको मुंह को बाथरूम में जाके धो के आऊँगी। वाह, कितनी प्यारी सी स्किन हो गई है ना। एक ही बार के एफर्ट से ना कितनी चमक गई है। 2000 का फेशियल भी ना ऐसा कमाल नहीं करेगा जैसा इसने कर दिया है। घर में रखी हुई, चाहे तो आप ऐसे पहले चम्मच से थोड़ा इसको निकाल दें, उसके बाद पानी से अच्छे से वॉश कर लें। देखो मैंने आपके सामने सारा रिमूव कर दिया है। और देखो जी मैं मुंह धो के आ गई हूँ और कितना प्यारा सा ग्लो आया है एक ही बार करने से। बहुत ही अच्छा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि पर्ल वाला फेशियल करा के आए हैं। और बल्कि मेरे को तो थोड़े थोड़े ना आ, क्या बोलते हैं, पिगमेंटेशन झाइयाँ भी हैं, वो भी काफ़ी कम दिख रही हैं। दरअसल है क्या, अपने आप पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता, बस घर के कामों में ही उलझे रहते हैं। अभी ये भी मेरा इसलिए मन हुआ करने का क्योंकि किसी ने मुझे ना टोक दिया। एक दिन मैं कहीं गई थी तो उन्होंने कहा अरे आपका कलर तो बहुत डार्क हो गया है, आप तो पहले से बहुत काले हो गए हो। तो फिर मुझे लगा कि भाई ये तो कुछ करना पड़ेगा, तो इसलिए फिर मैंने ना, पहले मैं बहुत लगाती थी, बहुत अच्छा कलर था, लेकिन अब धीरे धीरे ना घर की जिम्मेदारियां जब बढ़ जाती हैं तो इन चीज़ों से ना पीछे छुड़ाता है आदमी। तो लेकिन अब मुझे लगा नहीं थोड़ा सा करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम वेट लॉस करते हैं ना तो फेस की चमक सबसे पहले जाती है। तो कोशिश करें कि रात को अप्लाई करें, रात को करके और आराम से रिलैक्स बॉडी को, इस मतलब फेस को, स्किन को रिलैक्स होने दें और सो जाएं। और 4 से 6 घंटे साबुन से मुंह ना धोएं इसे लगाने के बाद। और आपको थोड़ा सा टोनर लगाने के लिए क्या करना है, थोड़ा सा गुलाब जल लेना है, इसलिए हथेली पे इस तरह इसको ऐसे ऐसे करते हुए पूरे मुंह पे ऐसे ऐसे
टैप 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 करते हुए पूरे फेस पर अप्लाई कर लेना है।
और अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आया है और facial पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाएं। और अगर channel पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। और अगर आप इसी तरह की वीडियो और देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं, मैं इसी तरह की और वीडियो भी अपलोड कर दूंगी अपने channel पर। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।
तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते एंड बाय बाय।